दोस्तों मेरे पीछे आप ये क्रेटा गाड़ी देख रहे हो, इसका जो ओनर है उसे तीन साल पहले एक लीटर पेट्रोल के लिए भी दस दफ़ा सोचना पड़ता था और आज ही इस तरह की दस गाड़ियां खरीद के रख सकता है, और वो भी सिर्फ और सिर्फ केवल खेती से।
अब इसका जो सेटअप है वो लगभग डेढ़ करोड़ रुपए का है जो हमारे पास अभी अवेलेबल है और धीरे धीरे ये हर साल बढ़ता जा रहा है, बीस से तीस परसेंट चालीस परसेंट तक का ग्रोथ दे रहा है।
हमारे देश का युवा है ना, वो कुछ भी करेगा लेकिन खेती नहीं करेगा, इस मानसिकता ने उनके दिमाग में घर कर लिया। मात्र पचास हजार रुपये लगाकर किसी काम को आप डेढ़ करोड़ रुपए तक लेके जाओ, वो भी केवल तीन साल के अंदर। नमस्कार, मैं Inderpal Yadav स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Desh ki jaan hamare kisan चैनल पर। किसान भाइयों, आज मैं आप लोगों को एक ऐसे शख्स से मुलाकात कराने जा रहा हूं जिसने मात्र तीन साल के अंदर पचास हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट करके और अपना जो खेती का मॉडल है वो लगभग डेढ़ करोड़ रुपए तक पहुंचा दिया है। उसका जो ये मॉडल है वो रात और दिन ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कंटिन्यू लगातार बढ़ता जा रहा है। आखिर इस किसान ने किस तरह से खेती के अंदर बदलाव किए, इस मॉडल को इसने अप्लाई किया, एक छोटे से एरिया के अंदर इसने किस तरह अपना ये स्टार्टअप है वो डेढ़ करोड़ रुपए तक पहुंचा दिया। अक्सर किसानों की शिकायत होती है कि खेती के अंदर हमें कुछ बचता नहीं, खेती है वो केवल और केवल घाटे का सौदा। पूरे देश के अंदर जितने भी किसान भाई है वो ये बोलते हैं कि मेरा बेटा है वो मजदूरी कर लेगा लेकिन खेती नहीं करेगा। आज इस वीडियो को देखने के बाद इस तरह की जो धारणा है हमारे समाज के अंदर, जो डर एक घर कर गया है वो खत्म होने वाला है। आप लोगों को निश्चित तौर पर आज का वीडियो देखने के बाद एक नई राह मिलेगी, नई उम्मीद मिलेगी, एक नए जज्बे के साथ हमारे देश का जो नौजवान वर्ग है वो खड़ा होकर और कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करेगा। साथ ही आज का वीडियो उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही लाभदायक है जो बोलते हैं कि खेती में कुछ बचता नहीं, और अक्सर जो किसान परंपरागत खेती करते हैं वो लीक से हटकर क्या कुछ करें, किस तरह से अपनी खेती के मॉडल के अंदर कुछ बदलाव लाएं, खेती को बिजनेस के रूप में किस तरह से करें और खेती के अंदर मोटा मुनाफा कैसे कमाएं। आज आप लोग जब ये वीडियो देखोगे तो निश्चित तौर पर मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं, आप खड़े होकर एक बार तालियां जरूर बजाओगे। दोस्तों ये वीडियो है आपके जीवन के अंदर कुछ ना कुछ बदलाव जरूर लेकर आएगा। हमारे समाज के अंदर इस तरह के प्रेरणादायक रोल मॉडल बहुत कम मिलते हैं। हमारे देश में लोग काम तो करते हैं, काम की स्टार्टिंग करते हैं, लेकिन हमारा समाज है वो उनको काम करने नहीं देता। अगर वो कुछ नया करने की कोशिश भी करते हैं तो हमारे समाज के अंदर लोग हैं वो उसके फैल होने का इंतज़ार करते हैं। अगर वो फैल हो भी जाता है तो वो तालियां बजाकर उसका स्वागत करते हैं। हमारे युवा हैं वो इसीलिए कुछ नया करने की कोशिश नहीं करते। अगर नौकरियां मिल जाए तो ठीक, नहीं तो वो लगातार अपने घरों के अंदर बेरोजगार पड़े रहते हैं और गलत डायरेक्शन के अंदर वो मुड़ जाते हैं, जैसे कि नशे की आदत है, जुए की आदत है, या फिर और बहुत सी ऐसी गंदी लतें हैं वो उनको लग जाती है। तो मैं आज आप लोगों को एक ऐसे शख्स से मुलाकात कराने जा रहा हूं जिसने परंपरागत खेती को छोड़कर और खेती में कुछ नवाचार किए और आज उसका जो ये नवाचार है, जो इसका स्टार्टअप है, वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि मात्र पचास हज़ार रुपये लगाने के बाद ये स्टार्टअप तीन साल में लगभग डेढ़ करोड़ रुपए का पहुंच चुका है। ये सभी जानकारियां आज हम लेंगे भाई अनिल से, इनसे पूछेंगे किस तरह से आपने इसकी शुरुआत की, इसकी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई और अब ये आपका बिजनेस है वो कहाँ तक पहुँच चुका है। अनिल भाई, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए।
जय हिंद साथियों, मैं अनिल कुमार, गांव सित्थल, नज़दीकी शहर भिवाड़ी, राजस्थान से मैं बिलोंग कर रहा हूँ।
जी
सर मैंने B A L L B diploma ये किया हुआ है और कुछ एग्रीकल्चर से संबंधित छोटे छोटे कोर्स किए। एक्चुअली ये मॉडल है नर्सरी मॉडल।
जी।
हाँ, इस पे हम उच्च गुणवत्ता के पौधे तैयार करते हैं और फिर किसानों तक देते हैं। मैंने शुरुआत की बाग लगाने से कि मैं एक बाग की प्लानिंग करने लगा। उसके दौरान मैंने काफ़ी संस्थाओं से संपर्क किया, किसानों से मिला और बाग के लिए ज़मीन चिन्हित की, लेकिन कुछ समस्याओं की वजह से मैं नहीं लगा सका। सबसे बड़ी समस्या थी कि प्लांट मटेरियल उच्च क्वालिटी का नहीं मिलना। ये मेरी नहीं है, हर किसानों की, क्योंकि मैं जब किसानों से मिलना स्टार्ट किया, यूनिवर्सिटियों में जाना किया, तो उस दौरान पता लगा कि जो मटेरियल, जो पौधा किसानों को मिलता है उसमें मिक्स वैरायटी आ जाती है या देसी आ जाती है, तो किसानों को तीन चार साल बाद उसको उखाड़ना पड़ रहा है।
दोस्तों, अनिल भाई ने अपने खेतों के अंदर बाग स्थापित करने के लिए काफ़ी नर्सरियों के अंदर संपर्क किया, लेकिन इसने देखा कि उन नर्सरियों के अंदर पौधे हैं वो मिक्स मिल रहे हैं, कहीं पर भी बढ़िया क्वालिटी के प्लांट वो मिल नहीं पा रहे हैं। फिर इसने सोचा कि यार वास्तव में किसानों के साथ धोखा हो रहा है और अपन को अब ऐसा काम करना है जिससे किसानों को सही दिशा और दशा दिखाई जाए, उनके खेतों के अंदर बढ़िया क्वालिटी के उच्च गुणवत्ता वाले पौधे लगाए जाएं जिनकी बदौलत किसान बढ़िया अर्निंग कर सके।
भाई फिर मैंने इसके बारे में काफ़ी ट्रेनिंग वगैरह लेना शुरू किया, तो फिर सोचा कि क्यों ना नर्सरी की जाए।
जी।
अपनी पैतृक संपत्ति है, जो ज़मीन है वो अपने है, इसमें नॉर्मल खेती होती थी, गेहूं बाजरा वगैरह। तो इसको हटाकर मैं नवंबर 2018 में ये अपना बिजनेस स्टार्ट किया, वो भी मात्र कम पूंजी में। यानी कि
मतलब लगभग कितने रुपए आपने उस टाइम पे लगाए?
देखो, जो स्टार्टिंग जो मैंने पहला इन्वेस्टमेंट था वो करीब पैंतालीस पचास हज़ार रुपये के लगभग। शुरुआत में काफ़ी संघर्ष रहा, हाँ, परिवार वालों ने विरोध किया और जो भी आस पड़ोस के थे उन्होंने ये कहा कि यार ये नहीं हो पाएगा।
सबसे पहले आप बताइए, आपके पास कितने तरह के फलदार पौधों की वैरायटियां हैं, किन किन पौधों को आप सेल करते हो?
किसान साथियों, जो आप ये नींबू की वैरायटी देख रहे हैं, ये ढाई साल का पौधा है एन आर सी सी एट का। तो N R C C eight जो वैरायटी है वो नागपुर का जो रिसर्च सेंटर है वहाँ की वैरायटी है, और अभी अभी हमने उनसे एक एम ओ you sign किया है खट्टे फलों के लिए, क्योंकि वो नर्सरी अपने देश की फाइव स्टार रैंकिंग नर्सरी है और उनकी जो टेक्नोलॉजी है वो हम यूज़ कर रहे हैं। वहाँ का जो डायरेक्टर है, स्टाफ है, नर्सरी इंचार्ज है, वो यहाँ पर समय समय पर हमारा विजिट भी करेंगे और किसानों को हम फ्री ट्रेनिंग भी उपलब्ध कराएंगे खट्टे फलों की। और भी वैरायटी है, जैसे नींबू के अंदर सबसे पॉपुलर अगर बात करें तो साई सरबती है, बालाजी है, परमालनी है, फुले सरबती है, एन आर सी सी एट है, सेवन है, पी डी के लाइम है, पी डी के बाहर है, पी डी के वी तृप्ति है।
उदित है, अभिनव है, ये पूसा की वैरायटी है। तो इस तरह अगर कोई किसान कर रहा है कुछ तो वो वैरायटी की तरफ जाएं, ऐसे नहीं कि आप एक नॉर्मल क्रॉप कर लें। जैसे हम मौसमी की बात करें तो मौसमी में न्यू सेलर है, काटोल गोल्ड है। साथियों, ये संतरा का पौधा है, ये नागपुरी फोर एक नई वैरायटी है, ये उसका संतरा का पौधा है। ये देखिए, ये मात्र दो साल का है अभी से, ये छोटा पौधा है। तो इसमें हमने कुछ संतरा अपने सैंपल के लिए रखी है और आगे हम और दिखाते हैं पौधे आपको।
दोस्तों जहाँ पे मैं बैठा हूँ ना, ये सेब का पौधा है और इसके अंदर आप देख पा रहे होंगे सेब का जो फल है ना वो लगा हुआ है। ये कितने दिन का पौधा है और किस टाइप का, कौन सी वैरायटी है?
ये भाई एम सेवन रूट स्टॉक है और डोरसेट गोल्डन वैरायटी है, एक साल की उम्र है इसकी।
अभी तक आपने कितने जगह पर सेब के पौधे वो लगवाए हैं?
अधिकतर मैंने ऑल इंडिया भेजे हैं।
ऑल इंडिया आपने भेजा है?
इसको हम जुलाई से बुकिंग करते हैं, सेब, आड़ू, आलू बुखारा, बादाम, अखरोट और परसिमन वगैरह, और कुछ जगह कीवी का भी ट्रायल चल रहा है।
हाँ हाँ।
तो वो हम जुलाई से बुकिंग करते हैं, दिसंबर में हम इनको कोरियर से भेजते हैं किसानों को।
अच्छा अनिल भाई, इसको एक बार आप काट कर थोड़ा टेस्ट कराइए यार, किस तरह का ये।
ये भाई डोरसेट गोल्डन वैरायटी है और डोरसेट गोल्डन, ये गोल्डन कलर का है, आप देख रहे हो तो ये इसका एक कलर है।
जी, कौन सी वैरायटी है ये? जी
ये देखो जो चमक है इसकी, ये पर, हाँ ये प्राकृतिक है और अभी से इसका साइज़ बढ़ना था।
जी हाँ, गोल्डन गोल्डन कलर। हम्म जी,
अब मैं आपको टेस्ट करा देता हूँ।
मतलब कितना मोटा हो सकता है ये साइज है जो?
ये इसका डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम हो जाता है इसका साइज़।
अच्छा, वैसे तो अभी ये एक साल का पौधा है, आपने शुरुआत में इनको तोड़ना था ना?
हाँ, ये ये कुछ सैंपल रखे हैं इसमें, आप देखो जो सेप है।
हाँ दोस्तों, देखते हैं खा के इसको कैसा कुछ है ये।
लो जी, आप भी खाओ।
वही सेब जो अपन बाज़ार से लेके खाते हैं वही सेम टेस्ट है दोस्तों, बस साइज है ना वो थोड़ा छोटा है। अनिल भाई बता रहे हैं कि इनको अभी अपन को तोड़ना था क्योंकि ये एक साल का पौधा है और शुरुआत के अंदर अगर अपन दो साल तक पौधे के अंदर कोई भी फ्रूट आए उनको तोड़ते रहेंगे तो पौधा है वो ऊपर की तरफ बढ़ता रहेगा, वो अच्छे से ग्रो करता रहेगा। लेकिन इसने कुछ सैंपल के लिए ये सेब के जो फल हैं उनको बचा के रखा हुआ है।
ये अंजीर का पौधा है और इसकी जो किस्म है वो है ब्लैक किस्म, ये ब्लैक एशिया बोलते हैं इसको। और ये मई से पकना स्टार्ट हो जाता है और इसको डेली खा सकते हैं। डेली इसमें पकते हैं, जितने पत्तियां हैं इसमें इतने फ्रूट आते हैं। आप देखें,
काफ़ी काफ़ी फ्रूट लगे हुए हैं दोस्तों,
कोई भी पत्ती आप उठाएंगे, जैसे मैं इसमें कहीं तोड़ता हूँ, हाँ
पके हुए भी हैं कुछ। अच्छा, नीचे की तरफ से पकते हुए चलेंगे ना ऊपर की तरफ।
हाँ नीचे से पकते हैं, ये है।
दोस्तों ये अंजीर हैं, इनके पके हुए हैं।
बात क्या है कि जो नॉर्मल नर्सरियाँ हैं जिन पे मिक्स फ्रूट मिल रहे हैं, जिन पे जो इंडोर आउटडोर सब कुछ मिल रहा है, उन नर्सरियों से आप बचें, क्योंकि वो ऐसे सोर्स से पौधे उठाती है जो सबसे सस्ते हों और जल्दी फ्रूटिंग दे और किसानों को उसको देख के स्टार्टिंग में तो खुशी मिल जाए, लेकिन बाद में फिर उनको लॉस उठाना पड़ता है।
जी जी।
तो वो जो गवर्नमेंट ऑथराइज है या आपको कोई विश्वसनीय ऐसा बंदा है जो स्पेशल दो तीन क्रॉप तैयार कर रहा है, वहाँ से पौधा ले।
अब जैसे हम जिस पौधे के पास खड़े हैं ये थाई लेमन है, नींबू का पौधा है।
हाँ, नींबू का पौधा है। हाँ,
आप देख रहे हो अब जून स्टार्टिंग है और इसमें फ्रूटिंग बहुत है।
काफ़ी लगा हुआ है, काफ़ी लगा हुआ है भाई,
ये दो साल का पौधा है, इसको हम कटिंग वगैरह कर दिया है।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
अब नहीं ये देखें तो इसमें एक साथ ही पांच लगे हुए हैं एक गुच्छे में, तो ये दस भी हो सकते हैं।
हाँ जी।
और ये नींबू अब मार्केट के लिए तैयार है इतना साइज, लेकिन अभी से पका नहीं है, अभी से और साइज होगा।
हम्म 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 हाँ अच्छा अच्छा
ये सीडलेस के नाम से आता है। तो इसमें क्या है कि काटेंगे तो इसमें सत्तर बीज तक भी निकल सकते हैं गर्मियों में।
अच्छा अच्छा।
हाँ, और सर्दियों में इसमें कोई बीज नहीं बनेगा।
ये भी मौसम के अनुसार इनके अंदर बीज बनते हैं।
मौसम के अनुसार इसमें बीजों की संख्या कम ज़्यादा हो जाती है।
फिर इसको किसान लगाए या ना लगाए?
इसको किसान बिल्कुल ना लगाएं। शुरुआत में किसानों ने नींबू के नाम पर इसी को सबसे ज़्यादा लगाया और सबसे ज़्यादा उखाड़ा, और जो लॉस देने वाली प्रजाति वो इंडिया में यही है।
जी। दोस्तों नींबू के ऊपर मैंने इतनी बड़ी बात क्यों की है, देखिए इस टाइम पर जो नींबू का रेट है ना वो ऑल टाइम हाई थे, और पिछले महीने जब अपन ने देखा ढाई सौ तीन सौ रुपये किलो तक भी नींबू चले गए थे। किसान है ना वो ट्रेंड के पीछे भागता है, भेड़ चाल चलता है। किसानों के दिमाग में इस टाइम सिर्फ और सिर्फ नींबू घूम रहा है कि यार नींबू के बाग लगाएंगे। अब किसान है ना वो मारा जाएगा, वो नर्सरियों पर जाएगा, किसी भी वैरायटी को उठा के ले आएगा और फिर वो बाद में पछताएगा।
भाई एक इसमें मैं थोड़ा क्लियर करना चाहूँगा कि कोई भी साथी कहीं से अगर पौधा लेता है तो खासकर गवर्नमेंट संस्थान से, तो वो हिंदी में तो नींबू बोलते हैं सभी को, लेकिन जब अंग्रेजी में लाइम और लेमन बोलते हैं, जिसके पीछे लेमन लग रहा है उसको लगाने से बचे आप, क्योंकि लेमन जो होता है वो बड़े साइज का होता है। जैसे ये आप देख रहे हो, ये लेमन की कैटेगरी में थाई लेमन बोलते हैं इसको।
जी।
एक ये है भाई, आपको दिखाऊं मैं,
जी जी।
ये पंथ लेमन है,
हम्म
ये पंथ लेमन है, ये भी अभी से तैयार नहीं है, थोड़ा और साइज बढ़ जाएगा।
हम्म
तो जो लेमन है उसकी ओर से आप थोड़ा बचें कि लेमन ना लगाएं, लाइम लगाएं आप। लाइम में काफ़ी वैरायटी है
जिस तरह से अनिल भाई बता रहे हैं कि आप इस तरह की वैरायटी सिलेक्शन करें, ये लेमन और लाइम वाला जो कॉन्सेप्ट है वो आज तक किसानों को पता ही नहीं होगा। वो जाते हैं या तो नींबू बोलेंगे या फिर वो लेमन बोलेंगे, लेकिन लाइम बहुत कम किसान बोलेंगे और अक्सर किसान इसी तरह ठगे जाते हैं। लगभग ये जो क्यारी है आपकी, ये कितने रुपए की होगी?
भाई। इस तरह की हमारे पास काफ़ी क्यारी है। अगर हम इस तरह की ये सात बाई ढाई सौ की बात करें तो इसकी कीमत करीब नौ लाख रुपए है एक क्यारी की। ये सेब के पौधे हैं और ये हम दिसंबर में इनको किसानों को भेजते हैं, जुलाई में बुकिंग स्टार्ट करते हैं इनके।
अच्छा, कौन सी वैरायटी है?
ये अन्ना है, डोरसेट है और कुछ H R M N ninety nine है और कुछ दो वैरायटियों पे और हमारा काम चल रहा है।
दोस्तों आप ये देख रहे होंगे ये पौधा ही किसका पौधा है। देखिए राजस्थान जैसे एरिया के अंदर बादाम लगे हुए हैं इस पौधे में, और ये बादाम है ना अब बस कुछ दिनों में पकने वाले हैं।
भाई ये गुलबंदी किस्म है और आप ये देखेंगे तो ये बादाम अब कुछ दिन में ये पकना स्टार्ट हो जाएगा।
जी।
इसकी गिरी नॉर्मल से थोड़ी छोटी होती है, टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है।
हम्म
और ये गर्म जलवायु का पौधा है, इसको आप कहीं भी लगाएं, लेकिन कोई भी हम पौधा ऐसा है वो हम किसानों को यही कहते हैं, क्योंकि ये दो साल का पौधा है, अपना ट्रायल पे जल्दी आ जाता है।
हम्म जी।
तो स्टार्टिंग में ये कम दस बीस पौधे लगाकर अपनी अच्छी शुरुआत करें और उसके बाद बड़े लेवल की सोचें जब एक बार सैंपल आ जाए।
हाँ हाँ दोस्तों ये पौधा देखिए, ये आड़ू का पौधा है और ये आड़ू है ना बस अब पकने वाले हैं, धीरे धीरे ये इनका कलर है ना वो रेड होता जा रहा है।
भाई एक्चुअली ये अभी फ़ॉरेन से इंपोर्ट हुए प्लांट है और इन पर ट्रायल चल रहा है, और हम अगर इन आड़ू की वैरायटियों का चयन करें तो वो मई में ही हार्वेस्ट हो जाती है और हमें अच्छा पैसा दे जाती है।
जी। हम्म
उसमें नंबर वन है साने पंजाब है, प्रभात है, तो ये दो वैरायटी है, ये अपने गर्म जलवायु के लिए सबसे बेस्ट है।
हम्म
कोई किसान अगर राजस्थान, एमपी, यूपी, महाराष्ट्र यहाँ पे कोई लगाना चाहता है तो इन वैरायटियों पे जा सकता है और बहुत अच्छी वैरायटी है।
आपके पास इस तरह के टोटल वैरायटी उपलब्ध है?
हाँ, इनके पौधे हमारे पास उपलब्ध हैं। वो ये जुलाई से हमारी बुकिंग स्टार्ट होती है और दिसंबर में हम डिलीवरी करते हैं ऑनलाइन। किसान साथियों, आम की बात करें तो आम की डिमांड आज के दिन सबसे ज़्यादा है और वो उन वैरायटियों की है जो अभी नई रिलीज हुई है, जिनकी कलर वैरायटियाँ हैं। जैसे हम बात करें अरुणिका, अंबिका, लालिमा और श्रेष्ठा, पीताम्बर, सूर्या, ये नई वैरायटियाँ हैं। तो ये कलरफुल वैरायटी है, इनका जो आम है वो पीस के हिसाब से बिकेगा। जैसे अल्फांसो का बिकता है कि हर आम का साठ रुपये, सौ रुपये इतना एक आम का पीस होता है। इसी तरह इन वैरायटियों का आपने कलरफुल वैरायटियाँ हैं, एक्सपो वगैरह में ही देखने को मिलेगी, बाकी आम दुकानों पर नहीं, क्योंकि या तो एक्सपोर्ट हो जाती है या मार्केट में पहुंचते ही तुरंत बिक जाती है। साथियों, अब हम जो बात कर रहे हैं वो अमरूद की वैरायटी की बात कर रहे हैं। अमरूद की अगर हमारी पुरानी दो वैरायटी है, इलाहाबादी सफ़ेदा और एल फोर्टी नाइन, ये काफ़ी पॉपुलर वैरायटी है और आज भी काफ़ी क्षेत्रों में अच्छा चल रही है। लेकिन कुछ नई वैरायटी आने के कारण उनका अब धीरे धीरे एरिया कम हो रहा है, अब नई वैरायटियों का बढ़ रहा है। नई वैरायटियों की हम बात करें तो आज के दिन सबसे ज़्यादा डिमांडेड जो वैरायटी है वो ताइवान पिंक है। दूसरे नंबर पर अगर हम हरियाणा, राजस्थान, यूपी की बात करें तो एक हिसार सफ़ेदा वैरायटी है, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी हिसार ने उसको रिलीज़ किया है। काफ़ी अच्छी मीठी वैरायटी है, शाइनिंग बहुत अच्छी है। और एक अगर रेड में लेना चाहते हैं तो सुर्ख है, पहले रेड में आता था ललित, ललित की जगह हिसार सुरखा भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। किसान साथियों, हम बात करते हैं अंगूर की, ग्रेप, तो इसकी काफ़ी अच्छी वैरायटियाँ हैं हमारे पास और इनका सबसे अच्छा काम दो यूनिवर्सिटियों ने किया है, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी और दिल्ली पूसा। इन्होंने कुछ वैरायटियाँ निकाली है, जैसे उर्वशी है और तुषार है, नवरंग है, पूसा सीडलेस है, और भी वैरायटी है, परलेट है, ये भी बहुत अच्छी वैरायटी है। तो आप इन वैरायटी में जा सकते हैं। अंगूर का धीरे धीरे रकबा बढ़ने लग रहा है, किसानों का रुझान बढ़ रहा है, लेकिन कारण क्या है, इसके अच्छे पौधे नहीं मिलते। आम नर्सरी में जो पौधे मिलते हैं वो महाराष्ट्र की वैरायटी है जो वहाँ के क्लाइमेट में सेट है। यहाँ आते ही वो वैरायटियाँ अपना जो ओरिजिनल टेस्ट है वो खो देती है और किसान को उसमें लॉस उठाना पड़ता है। साथियों, ये अनार का पौधा है। अनार में सबसे अच्छी जो वैरायटी मानी जाती है वो भगवा सिंदूरी होती है। ये दोनों नाम अलग अलग भी बोलते हैं इसको, भगवा और सिंदूरी, जो कि एक ही वैरायटी है। ये महात्मा फुले कृषि विद्यापीठ राहुरी अहमदनगर महाराष्ट्र की वैरायटी है, काफ़ी अच्छी है। एक अब इसी का रूप है वो है सोलापुर रेड, वो भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है। आप इन वैरायटियों का चयन कर सकते हैं। ये मीडियम साइज़ का फ्रूट है और जल्दी पकता है और अंदर से रेड है।
अब बात करते हैं दोस्तों, अगर कोई किसान अपने खेतों के अंदर बागवानी करना चाहता हो, वो इस तरह के बाग है वो स्थापित करवाना चाहता हो, तो वो यहाँ पर किस तरह से पहुँचे?
किसान साथियों, मेरा जो नर्सरी का एड्रेस है वो गांव सीथल, नज़दीकी शहर भिवाड़ी, जिला अलवर, राजस्थान। यहाँ पर जयपुर से मेरा 200 किलोमीटर है जो दूरी है, दिल्ली से 80 किलोमीटर, गुड़गांव से 35 किलोमीटर है। तो ये एक जो बड़े शहर है उनसे दूरी है और भिवाड़ी से मेरा 4 किलोमीटर है।
नमस्कार भाई, मैं राजस्थान अजमेर डिस्ट्रिक्ट के किशनगढ़ तहसील का रहने वाला हूँ।
जी।
मैं आर्मी में जम्मू कश्मीर सर्विस करता हूँ। एक अपना परबतसर है नागौर डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ पे एक बहुत बड़ा फार्म है अपना। उससे पहले मैंने ऑलरेडी पाँच से छः हज़ार पौधे नींबू के लगा रखे हैं, लेकिन फिर कम से कम चालीस पचास लोगों से पता किया कि भाई हमको और अच्छा लगाना, तीन तीन हज़ार चार हज़ार पौधे और लगाने हमको नींबुओं के, तो अब कहाँ से जाएँ। कम से कम पचास सौ जगह सर्वे करके फिर बोला कि भाई जैन नर्सरी है एक रेवाड़ी के पास, उसमें जाओ और उसमें पौधे अच्छे मिलते हैं और वो सर्टिफाई पौधे हैं, मतलब उसको लगाने से बढ़िया है। और एन आर सी सी एट और सेवन की बहुत अच्छी ब्रांड मिलती है यहाँ पे, तो आप एक बार उनको लगाओ। तो मैं आया हूँ भाई जी के पास, अनिल भाई, मेरा भी नाम अनिल है, इनका नाम अनिल है, तो मैं आया हूँ कि भाई एक बार यहाँ से दो हज़ार तीन हज़ार पौधे ले जाके लगा के देखें। यहाँ पे भी नर्सरी में बहुत अच्छा रिजल्ट है और बहुत अच्छे अच्छे लगा रखे, जो हमने कश्मीर में जो बादाम देखे यहाँ लगा रखे हैं, जो कश्मीर में मैंने सेम देखे वो यहाँ लगा रखे हैं। तो अच्छा है, टेक्नोलॉजी बहुत अच्छा है, एडवांस चल रहे हैं।
हाँ तो दोस्तों, अगर आप कोई अपने खेतों के अंदर बागवानी करना चाहो, कोई वैरायटी से संबंधित आपको कोई जानकारी चाहिए, इन पौधों की आप बुकिंग कराना चाहो या फिर सीधे नर्सरी के ऊपर विजिट करना चाहो, या फिर आपके मन में इस तरह का कोई स्टार्टअप करने की योजना है, तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नंबरों पर आप व्हाट्सअप करके सीधे अनिल भाई से जुड़ सकते हो और इनसे आप कोई भी सलाह ले सकते हो। आपके मन में कोई शंका है आप उसको दूर कर सकते हो। आप इन पौधों की ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हो। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।